इंडिया टी ट्वेंटी cricket team के कप्तान हार्दिक पांड्या और Natasa Stankovic एक बार फिर से शादी करने जा रहे हैं। फंक्शन आज से उदयपुर में शुरू हो चुका है। यह अगले दो दिन तक चलेगा। चौदह तारीख यानी वैलेंटाइंस डे को शादी होगी। इससे पहले दोनों ने इकतीस मई दो हज़ार बीस को कोर्ट मैरिज की थी। हालांकि इस बार वे पारंपरिक रीति रिवाज से शादी करेंगे। फंक्शन रैफल्स होटल में होंगे। बता दें कि उनका दो साल का बेटा अगस्त्या भी है। शादी के लिए हार्दिक पांड्या और Natasa Stankovic आज उदयपुर पहुंचे हैं। उनके साथ परिवार के सदस्य और इंडियन क्रिकेटर ईशान किशन भी आए हैं। आज शाम से शादी की रस्में शुरू हो जाएंगी जो पंद्रह फरवरी तक चलेगी। इनमें हल्दी, मेहंदी और संगीत सहित अन्य कार्यक्रम भी होंगे। बता दें सबरिया की एक्ट्रेस Natasa Stankovic Nach Baliye season nine में अपने एक्स बॉयफ्रेंड अली गोनी के साथ नजर आई थी। हार्दिक और नताशा की मुलाकात एक नाइट क्लब में हुई थी। यहीं से दोनों के बीच लव स्टोरी शुरू हुई थी। हार्दिक ने एक जनवरी दो हज़ार बीस को नताशा से सगाई की थी। इसकी जानकारी भी उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए दी थी। इसके बाद इकतीस मई दो हज़ार बीस को नताशा और हार्दिक ने सोशल मीडिया पर बताया था कि वे पेरेंट्स बनने वाले हैं। हार्दिक ने एक इंटरव्यू में कहा था, मेरी सगाई के बारे में माता पिता को भी नहीं पता था। भाई कृणाल को भी दो दिन पहले ही जानकारी दी थी। सब कुछ होने के बावजूद परिवार ने मेरा साथ दिया। सगाई के बाद हार्दिक ने इंस्टाग्राम पर इसके फोटो पोस्ट किए थे। कैप्शन में लिखा था, मैं तेरा तू मेरी जाने सारा हिंदुस्तान। राजस्थान रॉयल वेडिंग के लिए मुख्य डेस्टिनेशन बन गया है। हाल ही में एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा और कियारा आडवाणी ने जैसलमेर में शादी की है। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, मैं हूं रितिका। खबरों के लिए बने रहिए mradubhashi के साथ।